सरकार ने आज एक बड़ा फैसला किया है। मोदी सरकार की आज कैबिनेट की बैठक हुई और उस कैबिनेट में जो new pension scheme है उसको मॉडिफाई करके करने का फैसला हुआ है। उसमें कई बदलाव करके अब यूनिफाइड पेंशन सरकार ने आज एक बड़ा फैसला किया है। मोदी सरकार की आज कैबिनेट की बैठक हुई और उस कैबिनेट में जो new pension scheme है उसको मॉडिफाई करके करने का फैसला हुआ है। उसमें कई बदलाव करके अब unified pension scheme UPS को सरकार ने मंजूरी दी है। इस UPS स्कीम में कई तरह के बदलाव किए गए हैं और उन शिकायतों को दूर करने की कोशिश की गई है जो काफ़ी दिनों से कर्मचारियों की तरफ से ये शिकायतें रही थी, कर्मचारी संगठनों की तरफ से ये ये शिकायतें रही थी और उन सभी शिकायतों को दूर किया गया है, दूर करने की कोशिश की गई है। और जो सबसे बड़ा जो बदलाव ये किया गया है, जो new pension scheme से अलग जो बदलाव किया गया वो है कि new pension scheme में कोई भी एश्योर रिटर्न नहीं था कर्मचारियों के लिए। इसका मतलब ये हुआ कि जब वो रिटायर करते तब उन्हें पता नहीं रहता कि उन्हें कितना पेंशन मिलेगा, हर महीने कितनी पेंशन के रूप में उनके पास कितने पैसे आएंगे। और इसकी वजह ये थी कि new pension scheme में में जो पेंशन है वो कई चीज़ों पर निर्भर करता था, जिसमें दो तीन बातें सबसे प्रमुख थी कि कर्मचारी ने अपने सेवा काल में आखिर कितना पैसा कंट्रीब्यूट किया है, उसका कितना कॉर्पस बना, फंड बना है, और उस फंड को हम जानते हैं new pension scheme में उसमें से कुछ पैसा बाज़ार में लगाया जाता था, स्टॉक मार्केट में, और उससे कितना रिटर्न आया है। ये चूँकि बाज़ार ऊपर नीचे होता रहता है तो इसका पता नहीं होता था कि आखिर कितना पेंशन मिल, मिलेगा। लेकिन आज जो कैबिनेट ने मंजूरी दी है unified pension scheme में, उसमें ये सुनिश्चित किया गया है कि अगर कोई कर्मचारी 25 साल की नौकरी कर लेता है कम से कम, तो उसे उस कम से कम 50 फीसदी पेंशन ज़रूर मिलेगा। और ये 50 फीसदी कैसे तय होगा, उसे तय करने के लिए एक जो फार्मूला दिया गया है कि कर्मचारी जिस दिन रिटायर करेगा उसके पहले जो उसके एक साल पहले जो 12 महीने होंगे उसमें कर्मचारी उस कर्मचारी की औसत तनख्वाह निकाली जाएगी, जो बेसिक उसका उसकी सैलरी है उसका औसत निकाला जाएगा 12 महीने का, और उसका आधा, उसका 50 फीसदी उसे कम से कम पेंशन ज़रूर मिलेगा। हालांकि ये बात सरकार के सूत्रों ने साफ किया है कि ये मिनिमम 50 फीसदी है, अगर उसके ऊपर भी उसका उसका पेंशन बनता है तो वो ज़रूर मिलेगा, लेकिन सरकार की तरफ से 50 फीसदी पेंशन की गारंटी रहेगी। तो ये सबसे बड़ा बदलाव किया गया। दूसरा बदलाव ये है कि फैमिली पेंशन भी एश्योर किया गया है।
या तो आप नौकरी में रहें या पेंशन रिटायरमेंट के बाद अगर पेंशन ले रहे हों और आपकी मृत्यु हो जाती है किसी सरकारी कर्मचारी की तो उसके परिवार को कम से कम साठ फीसदी फैमिली पेंशन ज़रूर मिलेगा और ये फैमिली पेंशन पेंशन जो है उसकी आखिरी तनख्वाह जो रहेगी उसके हिसाब से उसको दिया जाएगा। इसके अलावा एक और एश्योर रिटर्न ये किया गया है कि अगर आपने 10 साल की सेवा कम से कम कर ली तो आपको दस हज़ार रुपया कम से कम पेंशन ज़रूर मिलेगा। इसका मतलब ये हुआ कि Unified Pension Scheme में आपको कम से कम दस हज़ार पेंशन तो ज़रूर मिलेगा। और एश्योर्ड रिटर्न ही जो है, जो तीन तरह का एश्योर्ड रिटर्न दिया गया है, वही UPS को एनपीएस से अलग करता है। हम जानते हैं कि एनपीएस एक जनवरी 2004 से लागू किया गया था, यानी वैसे कर्मचारी जिन्होंने सरकारी सेवा एक जनवरी 2004 या उसके बाद ज्वाइन की है, उस पर उन पर एनपीएस लागू होता था। उसके पहले वाले कर्मचारी को ओल्ड पेंशन स्कीम के तहत पेंशन मिलता है। इसको लेकर कई तरह की शिकायतें थीं। ये बड़ा चुनावी मुद्दा भी बना था, खासकर हिमाचल प्रदेश, राजस्थान, तेलंगाना जैसे राज्यों में कांग्रेस ने इसे बड़ा चुनावी मुद्दा बनाया था और माना जाता है कि इन राज्यों में जो उसे जीत मिली थी उसके पीछे इसका भी बड़ा हाथ था। तो सरकार ने पिछले साल इस राजनीतिक दबाव को महसूस करते हुए और ये तय किया था, एक कमेटी बनाई गई थी टीवी सोमनाथन की अध्यक्षता में, उस समय एक्सपेंडिचर सेक्रेटरी थे, और उन्होंने उस कमेटी ने जो सुझाव दिए हैं उसी के आधार पर ये जो परिवर्तन किया गया है वो किया गया। इसमें दो तीन बातें और भी ज़रूरी हैं। ये अगले साल एक अप्रैल 2025 से ये लागू होगी और जो कर्मचारी अभी एनपीएस के तहत हैं उनको एक बार मौका दिया जाएगा कि वो एनपीएस में रहना चाहते हैं या नया जो UPS आज कैबिनेट ने मंजूर किया है उसको ज्वाइन करना चाहते हैं। उन्हें एक बार मौका दिया जाएगा, विकल्प दिया जाएगा और उस दोनों में से कोई भी चुन लेंगे। लेकिन एक बार उन्होंने नई UPS व्यवस्था चुन ली तो फिर वो एनपीएस में वापस नहीं जा सकेंगे। सरकार का ऐसा अनुमान है कि UPS के आने के बाद निन्यानवे फीसदी जो एनपीएस के कर्मचारी हैं, जो करीब तेईस लाख के आसपास हैं, वो UPS की व्यवस्था में आ जाएंगे। जो Unified Pension Scheme, जो नई पेंशन स्कीम आज मोदी सरकार ने मंजूर की है, उसमें वो आ जाएंगे। तो बड़ा फैसला सरकार ने लिया है। चुनावी मुद्दा बड़ा था, राजनीतिक मुद्दा बड़ा था। अभी आने वाले दिनों में तीन चार राज्यों में चुनाव है, उसमें भी ये बड़ा चुनावी मुद्दा बनेगा और सरकार इसे अपनी बड़ी कामयाबी के तौर पर ले जाएगी। कैबिनेट में फैसला लेने के समय ये भी महज संजोग है कि कैबिनेट ने जब ये फैसला लिया उसके तुरंत बाद प्रधानमंत्री ने पहली बार जो केंद्रीय कर्मचारियों के, के जो संगठन है अलग-अलग, उनके प्रतिनिधियों को मिलने के लिए बुलाया था और जब वो उन प्रतिनिधियों से मिल रहे थे उसी समय कैबिनेट के इस फैसले के बारे में प्रेस कॉन्फ्रेंस के द्वारा इसकी घोषणा की जा रही थी और प्रधानमंत्री ने इन सभी कर्मचारियों संग, कर्मचारी संगठन के प्रतिनिधियों से कहा है कि वो और भी अगर कुछ सुधार चाहते हैं तो जो UPS व्यवस्था लागू की गई है उसमें और भी कई सुधार किए जा सकते हैं। उसके लिए सरकार का दरवाज़ा खुला है, सरकार ने अपने अपना मन खुला रखा है। तो बड़ा फैसला लिया गया है और आने वाले दिनों में देखना होगा कि किस तरीके से इसका राजनीतिक फॉल आउट भी होता है, इसका राजनीतिक परिणाम भी क्या होता है। लेकिन सरकार ने जो केंद्रीय कर्मचारियों की एक बड़ी मांग थी, जो एनपीएस के तहत जो कर्मचारी आते हैं, उनकी एक बड़ी मांग आज पूरी कर दी है। नई दिल्ली से कैमरामैन संजय कौशिक के साथ Prashant, NDTV India.